My Cartoon TV.
एक गाँव था जहाँ के लोग बहुत कम पढ़े लिखे थे और खेती का काम करके अपना गुजर बसर कर रहे थे। गाँव में रात को जंगली जानवरों की आवाज़ें आती थी और कुछ दिन से तो गाँव में हर पूर्णमासी और अमावस की रात को किसी घर के एक सदस्य की मौत हो जाती थी। वह सदस्य या तो आदमी होता था या फिर नौजवान लड़का होता था।
ठीक कहते हो हरिया, कितना खुशहाल गाँव था हमारा, लेकिन ये कुछ समय से पता नहीं किसकी नज़र लग गई है।
कितना खुशहाल गाँव था हमारा। पता नहीं हमारे गाँव को किसकी नज़र लग गई।
हाँ हरिया, तुम ठीक कहते हो।
<laughs> गाँव वालों, तुम जितना भी अपने घर के अंदर छुप कर बैठ जाओ, लेकिन मुझसे बचना बहुत मुश्किल है तुम सबका।
गाँव के लोग बहुत डर गए थे और पूर्णमासी या फिर अमावस की रात को कोई भी घर से नहीं निकलता था। एक अमावस की रात एक कबूतर गाँव में इधर-उधर मंडरा रहा था। देखने में कबूतर और कबूतरों से थोड़ा बड़ा और आवाज़ बहुत कड़वी थी उसकी। वह कबूतर एक झोपड़ी के ऊपर बैठ जाता है और कुछ देरी के बाद वहाँ से चला जाता है। कुछ देर बाद एक काली परछाई उस झोपड़ी के बाहर आती है। वह परछाई एक चुड़ैल में बदल जाती है।
<laughs> आज इसी घर में चलकर शिकार करती हूँ अपना। <laughs>
चुड़ैल एक बुढ़िया के रूप में बदल जाती है और उस घर का दरवाज़ा खटखटाती है। अरे जग्गू बेटा, दरवाज़ा खोल, मैं तेरी मौसी हूँ बेटा।
मेरी तो कोई मौसी नहीं है लेकिन।
अरे मैं तेरी सगी मौसी नहीं हूँ, मैं दूर की रिश्तेदार लगती हूँ। अरे मेरे घर वालों ने मुझे निकाल दिया है और मैं दर दर की मारी फिर रही हूँ। पता चला कि इस गाँव में तू रहता है तो अब तेरे पास चली आई। बेटा कुछ बड़े बुज़ुर्ग पर दया रख, भगवान तुझे बहुत कुछ देगा। जग्गू को उस बुढ़िया पर दया आ जाती है।
अच्छा मैं जल्दी से दरवाज़ा खोलता हूँ, तुम बिना देरी किए अंदर आ जाना।
ठीक है बेटा। जग्गू दरवाज़ा खोलता है और वह बुढ़िया हवा की भी तेज गति से अंदर आ जाती है। क्यों बेटा जग्गू, मैं अंदर जल्दी तो आई ना?
हाँ मौसी।
अच्छा यह बताओ, गाँव आज इतना सुनसान सा क्यों है? अभी तो इतनी रात भी नहीं हुई।
मौसी, क्या बताऊँ, यहाँ कुछ महीनों से पूर्णमासी और अमावस्या की रात को गाँव का कोई ना कोई आदमी मारा मिलता है। जैसे किसी ने उसको मारकर उसका खून पिया हो।
अरे दैया, कौन वो चुड़ैल तो नहीं आ गई?
अरे नहीं मौसी, हम चुड़ैल वुड़ैल की बात कोई नहीं मानत है। कोई जानवर होगा और जंगल से अपना रास्ता भटक कर गाँव में आ गया होगा।
तुमने उस जानवर को नहीं देखा है?
नहीं मौसी, हमने तो नहीं देखा।
तो फिर चुड़ैल ही होवेगी। अच्छा, तुमने कोई चुड़ैल देखी कभी?
नहीं मौसी, मैं इन चुड़ैल विड़ैल की बातों पर विश्वास नहीं करता। अरे ये सब तो सुनाई सुनाई बातें हैं।
मौसी उसी समय एक भयानक चुड़ैल में बदल जाती है।
चुड़ैल चुड़ैल चुड़ैल!
क्यों? अब क्यों डर रहा है जग्गू? तू तो मानता ही नहीं है ना चुड़ैल को।
जग्गू वहीं बेहोश हो जाता है और वह चुड़ैल जग्गू को अपने ऊपर उठाकर ले जाती है।
<laughs> कहता था कि कोई चुड़ैल को नहीं मानता। <laughs> अब तू मानने लायक रहेगा भी कि नहीं?
और अगले दिन सुबह जग्गू की लाश मिलती है। पूरे गाँव में सब लोग परेशान हो जाते हैं।
आखिर ये जग्गू को घर से बाहर निकलने की क्या ज़रूरत थी?
हाँ रामू भैया, ये हमसे कहता फिरता था कि कोई चुड़ैल वुड़ैल नहीं होती। देखा ना ज़्यादा होशियारी दिखाने का नतीजा।
अब तो गाँव वालों में डर का माहौल और ज़्यादा हो गया था। सब लोग अब दिन में भी गाँव से बाहर निकलने में बहुत डरने लगे थे। एक पूर्णमासी की रात कबूतर फिर से गाँव में मंडरा रहा था। गौरी एक गाँव की लड़की थी। उसके बाबा गाँव में दूध बेचा करते थे। वह अपनी झोपड़ी के बाहर गाय को देखने गई थी कि तभी उसको वह कबूतर दिखाई दिया। अरे, रात को कबूतर क्या कर रहा है? और यह कबूतर कैसी आवाज़ निकाल रहा है? वह कबूतर लखन के घर के ऊपर क्यों बैठा है? वह अपनी झोपड़ी की खिड़की से सब देखती रही। थोड़ी देर बाद चुड़ैल वहाँ आ जाती है और गौरी का रूप बना लेती है। लखन की झोपड़ी का दरवाज़ा खटखटाती है। हे भगवान, ये तो चुड़ैल है और लखन के घर के बाहर है। आज तो लखन की जान को बहुत खतरा है, मुझे जल्दी जाना होगा। उधर वह चुड़ैल लखन का दरवाज़ा खटखटाने में लगी हुई थी।
कौन है इतनी रात को बाहर?
गौरी, इतनी रात को? लेकिन गौरी, क्या बात है जो तुमको इतनी रात को आना पड़ा?
मैं तो तुझे बस देखना चाहती थी, बड़े दिन से तुझसे मिली नहीं हूँ ना, इसलिए। एक मिनट दरवाज़ा खोलो, मैं तुमको देखकर चली जाऊँगी। लखन जैसे ही दरवाज़ा खोलता है तो वह देखता है कि वहाँ एक नहीं दो गौरी खड़ी हैं। चुड़ैल देखती है कि उसके पीछे असली गौरी खड़ी है, तभी चुड़ैल अपने असली रूप में आ जाती है।
<laughs> अब लखन तू गया, ये तेरी गौरी भी गई। <laughs>
अरे ये कैसे हो गया? कौन है तू? तू चुड़ैल? और तू क्यों गाँव वालों को मार रही है?
चुप कर, मैं तुझसे मतलब नहीं रखती। हट जा मेरे रास्ते से, वरना बेमौत मारी जाएगी।
चुड़ैल, बस कर अपना मौत का नाच, चली जा यहाँ से, नहीं तो तुझे मार देंगे हम।
इतनी हिम्मत है तुझ में?
ऐसा कहकर चुड़ैल लखन को मारने के लिए दौड़ती है, लेकिन गौरी अपने घर की अंगीठी में से जलती हुई लकड़ी लेकर आ, आ जाती है और चुड़ैल के बालों में आग लगा देती है।
अरे मर गई रे, ये तूने क्या किया लड़की? मुझे ज़िंदा नहीं छोड़ेगी, कच्चा चबा जाऊँगी तुझे।
चुड़ैल के बालों में आग लग जाती है और वह वहाँ से भाग जाती है और अपने आप को एक तालाब में डुबा देती है।
आज गौरी तू नहीं होती तो ना जाने मेरा क्या होता।
अगले दिन गौरी और लखन गाँव के सारे लोगों को यह बात बता देते हैं। मैंने अपनी आँखों से देखा है, सबसे पहले वह कबूतर आता है और जिस घर की छत पर बैठता है वह चुड़ैल उसी घर में आ जाती है। सब गाँव वाले एक योजना बनाते हैं और सब अपने घरों की छत पर जाल बिछा देते हैं। अगली अमावस की रात कबूतर फिर नज़र आया। वह उड़ता हुआ गाँव का चक्कर लगाने लगा और कबूतर एक झोपड़ी में, जो कि लल्लन नाम के पहलवान की थी, वहाँ बैठ गया और वहाँ बैठकर ज़ोर ज़ोर से आवाज़ें देने लगा। लेकिन जब कबूतर उड़ने की सोच रहा था, वह उड़ नहीं पाया, क्योंकि कबूतर अब लल्लन की झोपड़ी में लगे जाल में फंस चुका था। लल्लन बाहर आया और उसने सारे गाँव वालों को इकट्ठा कर लिया।
अब यह भूतिया कबूतर हमारे जाल में फंस गया है, अब ये चुड़ैल भी इसको छुड़ाने ज़रूर आएगी। सब लोग अपनी अपनी मशालों के साथ तैयार रहो, आज हम इस चुड़ैल को ज़िंदा जला देंगे।
हम सब तैयार हैं लल्लन, आज आने दो उस चुड़ैल को।
सारे गाँव वाले वहाँ इकट्ठा होते हैं और उस कबूतर को पिंजरे में कैद कर लेते हैं। तभी वहाँ पर ज़ोर से हवाएँ चलने लगती हैं और वह चुड़ैल भी वहाँ पर आ जाती है।
छोड़ दो इस कबूतर को, ये कबूतर मेरा है। अगर किसी ने इस कबूतर को नुकसान पहुँचाने की कोशिश की तो मैं उसको जान से मार दूँगी।
ये कबूतर तो अब मैं पका कर खाऊँगा।
लल्लन, लगता है तुझे अपनी जान प्यारी नहीं।
चुड़ैल को गुस्सा आ जाता है और वह लल्लन पर हमला कर देती है और वहाँ पर खड़े हुए लोगों को भी मारने लगती है।
तुम गाँव वालों को अभी मेरी ताकत का पता नहीं, इसलिए तुम मेरे से मुकाबला करने आए हो। पहले तुम सबकी अकल ठिकाने लगाती हूँ, अभी एक एक को सबक सिखाती हूँ। <laughs> क्यों? अब पता चला मुझसे लड़ना और मुझे मारना तुम लोगों के बस की बात नहीं।
चुड़ैल ने सब गाँव वालों को बेहाल कर दिया था, लेकिन वह इस बात से अनजान थी कि कोई उस कबूतर की तरफ़ बढ़ता चला आ रहा था जो कि अभी भी कैद में था। मुझे इस कबूतर को पकड़कर अपनी कैद में करना होगा, शायद अब चुड़ैल को भी काबू में किया जा सके। गौरी उस कबूतर को पकड़ लेती है और उसकी गर्दन दबाने लगती है और इस बात का एहसास उस चुड़ैल को भी हो जाता है। वह जब कबूतर की तरफ़ देखती है तब बहुत देर हो चुकी थी, क्योंकि गौरी के हाथ की पकड़ उस कबूतर की गर्दन पर कसी हुई थी।
रुक जा पागल लड़की, ये तू क्या कर रही है? इस कबूतर को छोड़ दे, वरना तू ज़िंदा नहीं बचेगी।
चुड़ैल, अब चाहे मैं ज़िंदा बचूं या नहीं, लेकिन इस कबूतर की गर्दन तोड़ने से मुझे कोई नहीं रोक सकता।
ऐसा मत कर लड़की, मैं इन सारे गाँव वालों को छोड़ दूँगी और यहाँ से चली जाऊँगी। तू इस कबूतर को छोड़ दे।
नहीं गौरी, इस कबूतर को मत छोड़ना।
लल्लन जल्दी से गौरी के पास जाता है और उस कबूतर को अपने हाथ में ले लेता है।
चुड़ैल, तूने हमारे गाँव में बहुत उत्पात मचाया है।
अब तुझे इसकी सजा भुगतनी पड़ेगी। आज मैं इस कबूतर की गर्दन तोड़कर ही रहूँगा, क्योंकि यही तुझे बुलाता है लोगों के घरों में।
लल्लन, मैं तुझे बार बार बोल रही हूँ, ऐसा मत कर, वरना तुम्हारे इस गाँव को उजड़ने से कोई नहीं बचा सकता।
लल्लन उसकी बातों को अनसुना कर देता है और कबूतर की गर्दन तोड़ देता है। कबूतर की गर्दन टूटते ही वह चुड़ैल भी वहाँ पर गिर जाती है।
ये तुमने क्या किया गाँव वालों? ये भूतिया कबूतर था, तुमने इसको मारकर अपनी मौत बुला ली है। अब इसका बड़ा भाई बाज आएगा, वो बहुत शक्तिशाली है और इसकी मौत की खबर उसको भी मिल गई होगी। अब तुमको कोई नहीं बचा सकता।
वह चुड़ैल उठती है और उस कबूतर को लेकर वहाँ से जाने लगती है।
अब तुम सब नहीं बचोगे।